हेलो स्टुदेंट्स आज हम लोग एड्विस्टेटिव ला के पेपर में इस टॉपल के प्रिंसिपल पर चर्चा करेंगे इस टॉपल इसको हिंदी में कहते है विबन्थ तो जो एड्विस्टेटिव ला का में इस टॉपल का प्रिंसिपल है इसको एविडेंस से तो आईए देखते हैं कि स्टॉपल का प्रिस्पल है क्या इसकी मीनिंग क्या है तो इस्टॉपल is a rule by which a party is precluded from denying the existence of some state of health which he had previously asserted and on which other party has acted to his detriment इस्टॉपल विरिका वानियम है जिसके माध्यम से किसी एक प्रक्षिकार को उस्तथ्य से इनकार करने से उस्तथ्य के अस्तित्य को इनकार करने से रोग दिया जाता है का हुआ है जिसत्य के पहले काम किया है और जिस dobrze पर विशुआ थर्ग करके दूसरे पत्रे क्षिकार में अपने र कित्रिमेंट पर कोई काम किया है ऐसा पोई कार गिया है इससे उसको कुछ नुकसार हुआ है उग। है कि जब कोई व्यक्त की बात जब कोई एक व्यक्ती किसी अर्ण्य के सामने कोई बात कहता है किसी बात के सत्य होने का प्राख्यान करता है और वो व्यक्ति उस बात पर विश्वास करके कोई कार्य करता है तो यह पहला व्यक्ति जिसने किसी तत्थिकों सही पहले कहा था वो बाद में यह नहीं कह सकता है कि जो कुछ उसने पहले कहा था वो गलत है तो इस टापल को इंडिये रेब डेंस एक के सेक्शन 115 में के माध्यम से अपनी किसी घोषणा के माध्यम से या अपने किसी कार्य के माध्यम से किसी व्यक्ति को यह विश्वास दिलाया है कि कोई बात सक्थ है और उस व्यक्ति ने उसके डिक्लेरेशन एक्ट या ओमिश्वास करते हुए कोई कार्य किया है तो वह व्यक्ति जिसने पहले इस तरह का कथन किया था उसको बाद में जो बात उसने पहले कही थी उससे मुकरने का उसर नहीं दिया जाएगा यह संब्सका इस में और इलस्टरेशन दिया गया है तो चीजार की सियशे पर मामवड यह था कि एक व्यक्ति ने डूसरे व्यक्तिक और यह व्यक्ति को यह भरोसा दिना कि एक साफिल उसका है और उसने उस piece of land को उस दूसरे वेक्त को बेच करके उसका पैसा ले लिया जबकि जिस समय उस piece of land को ट्रांसफर किया गया था उस समय वह piece of land seller का ना हो करके बलकि उसके पिता जी का था subsequently वो piece of land उस वेक्त को जिसने बेचा था उसको inheritance में मिल गया तो उसने इस बात के लिए सूट लाया कि जब उसने जमीन को बेचा था उस piece of land को बेचा था तब उसके पास उस piece of land को ट्रांसफर करने की पावर नहीं थी इसलिए उस ट्रांसफर को वाइट डिक्लेयर कर दिया जाए कोर्ट ने ये कहा कि एक बार वो इस बात का दावा कर चुका है कि वो piece of land उसका है और उसके दावे पर भरोसा करके ट्रांसफरी ने उस piece of land को परचेस किया है तब वो अब ये नहीं कह सकता है कि जो उसने कुछ पहले कहा था वो असके हैं तो विबन का सिध्धान्त के आधार पर अगर किसी व्यक्ति ने पहले previous stage पर किसी बात के सत्य होने का दावा किया है तो बाद में किसी subsequent stage पर वो उस बात से मुकर नहीं कह सकता है कि जो कुछ उसने पहले कहा था वो गलत है भले ही वो अतत्य अपने आप में असत्य ही रहा हो लेकिन उस व्यक्ति को मुकरने का आउसर नहीं दिया जाएगा यह इस्टॉपल का जो principle है वो लैटिन मैग्दिम है वो व्यक्ति जो अलग अलग बात तरह की बाते करता है परस पर विरोधी बाते करता है उसको नहीं सुना जाएगा जाना चाहिए इस principle पर यह इस टॉपल का principle based है तो अगर हम इसके elements की बालत ने इस टॉपल के principle की तो जो section 115 Indian evidence act में इस टॉपल की definition दी गई है उसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि इस टॉपल के लिए जो first essential element है कि there must be some declaration act or omission किसी व्यक्ति द्वारा कोई घोषना होनी चाहिए या उसके द्वारा कोई कारे किया गया होना च दूसरा essential elements है कि जिस व्यक्तिक से घोषना की गई है वो व्यक्ति या जिसके लिए कोई कार या omission किया गया है दूसरा व्यक्ति इस पहले वाले व्यक्ति की घोषना पर declaration पर act या omission पर belief करे दूसरा व्यक्ति उसके कार पर घोषना पर या उसके लोग पर विश्वास करे और तीसरा essential elements है कि इस belief पर उस दूसरे व्यक्ति ने कोई कार किया हो, उस बात को सत्य मानते हुए कोई कार किया हो, तो अगर ये तीनो essential elements पूरे हो जाते हैं, तो stopple का principle अप्लाई होगा. अगर points की बात करें, तो stopple का principle जो है, उसका एक होता है stopple by record, stopple by record का मतलब जो चीज official records पे एक बार accept कर ली गई है, उससे किसी व्यक्ति को मुकरने का उसर नहीं दिया जाएगा. दूसरा है stopple by deed, stopple by deed को हिंदी में कहते हैं, विलेग दौराविबन, तो अगर किसी व्यक्ति ने किसी बात को in writing accept कर लिया है, किसी document के माध्यम से accept कर लिया है, तो उसको उस बात से मुकरने का उसर नहीं दिया जाएगा. और तीसरा होता है stopple by conduct, आचरण दौराविबन, तो अगर किसी व्यक्ति के आचरण के आधार पर हम ये किसी दत की सत्यता पर विश्वास कर लेते हैं, तो ऐसी स्थिती में उस व्यक्ति को जो उसके आचरण से परिलक्षित होता है, उससे मुकरने का उसर नहीं दिया यह है stopple by conduct, इसका अरामा एक होता है, प्रामिजरी स्थापिल को हिंदी में कहते हैं वचर विवन्द, तो प्रामिजरी स्थापिल में क्या होता है, अगर किसी व्यक्ति ने, किसी दूसरे व्यक्ति से promise किया हुआ है, और उस दूसरे व्यक्ति ने उस promise पर विलीव करके या है उसको अपने promise से मुकरने और नहीं दिया जाए गा इसी को कहतेख fragment तो जो रावीजरी इस्टॉपल में डिफ्रेंस यह होता है कि इस टोपल जो है हो किसी existing fact पर लागू होता है और फिचर में कि साइन कोई व्यक्त का दावा करता है किसीत त्रप्रो करता है कि वॉप्यूचर है और अइसा नहीं करता है त 일이 पुर्फ लुपन के अपलाइny का इस पर नियुदंटर नियुक्त एक कि पर्विस्ट कोट का प्रिसिपल गौर्ट के अगेज्ट भी अप्लाइय होता है इसका मतलब यह है कि अगर गवर्णमेंट ने किसी जनरल पीपल से या किसी व्यक्त से कोई प्रामिस किया है और वो सब्सीक्वेंट स्टेज पर उस प्रामिस से मुकरना चालती है तो उसको प्रामिसरी स्टॉपल के बेस पर रोब दिया जाएगा इस मोतिलाग पदमपक स सुगर मिल्स वर्से स्टेट और यूपी के केस में फैक्स यह से कि गवर्णमेंट ने एक स्कीम डिक्लेयर की उस स्कीम में उसने कहा कि जो न्यू इंडस्ट्री इस्टैबलिस की जाएंगी उनको तीन साल तक सेल्स टैक्स में एक्जम्संस दिये जाएंगे और यह मोतिला इंहों ने इंहों ने से अपनी इंडस्ट्री स्टैबलिस तो ऐसे सबसे कोषीनि को सब्सी कोष approach करने के लिए इस विए कोभी स्ट्रीमesser करोते से रोका जाएगा चुकि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो यह इनगुटेवल हो का और यहां में प्राविजरी स्टॉपल के प्रिंसपल को अप्लाई कर दिया गया जो next question आता है from stopple के case में वो है इसके exceptions तो जो stopple के principle का पहला exception है वो है legislative functions of state अगर legislature का state का कोई legislative function है तो उस पर stopple का principle लागू नहीं होता है मतलब यह है कि staple के principle के आधार पर government को कोई legislative function करने से रोका नहीं जा सकता है उसको कोई act in act करने से नहीं रोका जा सकता है दूसरा है discharge of functions under law stopple का principle प्रिंसपल साफ लाग पे नहीं अप्लाई होता है मतलब on the point of law या against law stopple नहीं अप्लाई होता है तो अगर by law government को कोई function discharge करने की duty दी गई है अगर किसी विद के अंतरगत कोई कार करने का दाई जो government का बतता है तो उसको stopple के principle के आधार पर नहीं रोका जा सकता है मतलब अगर government ने कोई declaration किया भी है कोई promise किया भी है लेकिन वो promise ऐसा है जो उसके उपर by law जो responsibility impose की गई है उसके contrary है तो यह जो liability है उसको discharge करने से government को stopple के principle के आधार पर नहीं रोका जा सकेगा और तीसरा है ultra wise का principle यह कहता है कि अगर कोई government official अपनी official capacity से बाहर जाके कोई कारे कर रहा है वो अपनी official capacity से बाहर जाके कोई promise करता है तो उन मामलों में भी स्टांपिल का प्रिंस्पल अप्लाई नहीं होता है तो यह हमारा डिस्कसन था स्टांपिल के प्रिंस्पल पर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नई टापिक के साथ थाइंगे